दोस्तों नमस्कार। प्रधानमंत्री नरेंद्र Modi के भक्तों पर bjp के एक नेता ने करारा तमाचा मारा है। bjp नेता सुब्रमण्यम स्वामी ने प्रधानमंत्री नरेंद्र Modi के छप्पन इंच के सीने पर बुलडोजर चला दिया है। दरअसल उन्होंने कुछ ऐसा कहा है कि जितने भी प्रधानमंत्री के समर्थक हैं और जो भी जय जयकार करते हैं वो सब अचरज में पड़ जाएंगे कि आखिर ये क्या बोल गए। उनके इस विवादित बयान की वजह से चारों तरफ सुर्खियां फैली हुई हैं। हम ज्यादा आपका वक्त नहीं लेते, सीधे आ जाते हैं। तो सबसे पहले तो आप ये वीडियो सुनिए।
नहीं सकता, कोई नहीं कह सकता था कि लाल बहादुर शास्त्री प्रधानमंत्री बनेंगे। कोई भी दुनिया में कोई भी नहीं सोचता था कि ये बन सकता था नरसिम्हा राव। जब मैंने चंद्रशेखर को प्रधानमंत्री बनाया तो सब कहते थे ये तो कभी नहीं बनेगा, बना दिया। तो ये हिंदुस्तान में भविष्यवाणी करना बहुत डेंजरस है इस मामले में, क्योंकि जो हाँ Modi, अब Modi मैं नहीं जानता हूँ, परंतु मैं मैं तो मेरी राय है कि Modi इकोनॉमी में फेल हो गया तो इसीलिए उसको खड़ा नहीं होना चाहिए।
तो दोस्तों वीडियो में आपने देखा होगा कि जब स्वामी जी से पूछा गया कि 2024 में प्रधानमंत्री कौन बन सकता है, क्या नरेंद्र Modi दोबारा से आ सकते हैं, तो उन्होंने साफ-साफ इनकार कर दिया। उन्होंने कहा कि भविष्य कुछ नहीं बताया जा सकता है। भारत में ही कुछ ऐसे प्रधानमंत्री हुए हैं जिसकी किसी को उम्मीद ही नहीं थी, जिसमें से उन्होंने लाल बहादुर शास्त्री, पीवी नरसिम्हा राव का नाम लिया। इसके साथ ही साथ उन्होंने Modi को फेल बताया है। जिन मामलों पर bjp के प्रवक्ता वाहवाही करते हुए नहीं थकते हैं और प्रधानमंत्री नरेंद्र Modi के तारीफों के पुल बांधते हुए नहीं थकते हैं, उन्हीं मामलों पर subramanian swamy ने जीरो बताया है। अर्थव्यवस्था के मामले पर, चीन के मामले पर, और खास करके जो देश में जगह-जगह गठबंधन चल रहा है, सरकारें तोड़ी जा रही हैं, दूसरी पार्टियों को कमजोर किया जा रहा है। इतना ही नहीं, उन्होंने प्रधानमंत्री नरेंद्र Modi के विदेश दौरे पर भी सवाल उठाया। एक एक करके सब बताते हैं आपको। उन्होंने कहा कि हमारी देश की जो अर्थव्यवस्था कमजोर हुई है उसके लिए Modi जिम्मेदार हैं। कोरोना में देश की जीडीपी सोलह फीसदी गिरी और अभी तक कोई सुधार नहीं हुआ। कई देशों में जीडीपी गिरी, लेकिन लगभग लगभग सभी देशों में अर्थव्यवस्था पटरी पर लौट आई है, लेकिन भारत में स्थिति अभी भी खराब है। और हो सकता है कि आप में से कुछ लोग इस बात को स्वीकार ना करें, लेकिन ये आपको स्वीकार करना चाहिए, क्योंकि आप देख सकते हैं कि प्याज के भाव, टमाटर के भाव, धनिया के भाव, या फिर सब्जी तो छोड़ दीजिए, चाहे आप फल ले लीजिए, तेल ले लीजिए, कुछ भी उठा लीजिए, कीमतें जो है वो सातवें आसमान पर हैं। इसके साथ ही साथ उन्होंने मणिपुर हिंसा पर बोलते हुए कहा कि Modi बहुत मनमानी कर रहे हैं, प्रधानमंत्री मणिपुर, मणिपुर हिंसा पर बोलने को तैयार नहीं है।
वो मणिपुर नहीं जा सकते हैं, लेकिन वो विदेश दौरे पर जा सकते हैं। मणिपुर की बजाय उन्हें विदेश का दौरा करना अच्छा लगता है। और विदेश दौरे पर भी उन्होंने सवाल उठाया। उन्होंने कहा कि चीन अभी भी घुसपैठ कर रहा है और उत्तराखंड का भी जिक्र किया उन्होंने। उन्होंने कहा कि मैं चीन के बारे में जानता हूं अच्छे से, मुझे चीनी भाषा आती है, मैंने चाइना में, माफ कीजिएगा, मैंने चीनी भाषा को पढ़ाया भी है। और उन्होंने कहा कि अब उत्तराखंड की बारी है, तो क्या ये चेतावनी है? उन्होंने कहा प्रधानमंत्री मणिपुर की बजाय जब अमेरिका जाते हैं तो वो चीन पर एक लफ्ज भी नहीं बोलते हैं। और प्रधानमंत्री तो प्रधानमंत्री बाइडेन भी कि चीन पर कोई भी एक लफ्ज बोलने को तैयार हो। महाराष्ट्र की सियासत पर उन्होंने बोला चीन को पीछे हटाने की कोशिश करनी चाहिए, हालांकि प्रधानमंत्री विफल है इस मामले में भी। उनसे एक और सवाल किया गया महाराष्ट्र की सियासत पर कि अजीत अजीत पवार ने शरद पवार से बगावत कर दी है और भाजपा शिवसेना से हाथ मिलाया है। इस पर उन्होंने कहा Modi किसी को भी ज्यादा समय तक नहीं रखते। मतलब विपक्षी पार्टियां जो आकर के bjp के खेमे में शामिल हो रही हैं, उन्हें इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि जब तक आपकी जरूरत है सिर्फ तभी तक आप उनके मेहमान हैं, अन्यथा आपको बाहर का रास्ता दिखा दिया जाएगा। तो बहरहाल दोस्तों, इस वीडियो के बारे में आप क्या कुछ सोचते हैं हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।